<laughs> बचपन में एक पोएट से मिला, हमारे स्कूल में एक पोएट आए थे, तो उनकी एक लाइन थी जो मेरे दिमाग में आज तक छपी हुई है। वो उन्होंने बोला कि घोड़ों को मिलती नहीं घास देखो, घोड़ों को मिलती नहीं घास देखो, गधे खा रहे च्यवनप्राश देखो। क्या बात है, घोड़ों को मिलती नहीं घास देखो, गधे खा रहे च्यवनप्राश देखो। अरे इतनी नकली दुनिया हो सकती है, मतलब कमाल हो गया फर्जीवाड़े का भी। अरे भाई गंजे लोगों ने सिर पे नकली बाल लगाए ये देखा मैंने, विग पहना ये देखा हमने। आज के दौर में हमने हेयर ट्रांसप्लांट देखे, 60 साल की उम्र में आमिर खान और सलमान खान को जवान देखे, लेकिन <laughs> पॉलिटिकल पार्टी को फर्जी फेक न्यूज फैलाते देखा, पॉलिटिकल पार्टीज को अपने IT cell बनाते देखे, लेकिन टीचर्स भी IT cell बना के बैठेंगे ऐसा नहीं देखा। मतलब कमाल हो गया, घोड़ों को मिलती नहीं घास देखो, गधा खा रहा है च्यवनप्राश देखो। मतलब कमाल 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 हो गया। इतना फर्जीवाड़ा कैसे कर लेते हैं लोग यार। मतलब ऐसा है कि चैनल फर्जी, सब्सक्राइबर फर्जी, व्यूज फर्जी। और कमाल की बात है कि किसी आदमी को 2000 लोग लाइव देख रहे हैं और सिर्फ 5 लोग कमेंट कर रहे हैं, ऐसा कैसे होगा? ऐसा तो हो ही नहीं सकता ना गुरु। अपने बच्चे लाइव आते हैं, चाहे अपने 300 बच्चे लाइव हो, 200 बच्चे लाइव हो, 50 बच्चे लाइव हो, मैं कहता हूँ 25 भी लाइव हो, तो कमेंट जो है जब टोटल सेशन एक घंटे के बाद अपन एंड करते हैं तो 25 बच्चों ने इतनी इंटरेक्शन की हुई होती है कि 400-500 तो कमेंट्स दिख जाते हैं चैट में, लाइव चैट में, इतने तो कमेंट, इतना तो फुटफॉल हो जाता है। उसके बाद अगर 50 बच्चा भी लाइव देख रहा है, वीडियो एंड करते हैं, मैं उस बात समय की बात कर रहा हूं जब कोई लाइव नहीं देख रहा, 50 ही देख रहे हैं, तो भी 100, सवा सौ, डेढ़ सौ, दो सौ लाइक्स आ जाते हैं। और जब लास्ट टाइम रिवीजन कराते हैं और उस समय जब 800, 900, 1000 बच्चे देख रहे होते हैं और जो वीडियो एंड करते हैं तो बारह बारह सौ, तेरह तेरह सौ, पंद्रह पंद्रह सौ इस तरह से लाइक्स होते हैं और लगभग लगभग साढ़े सात हजार, आठ हजार का चैट होता है। इतने बच्चों की चैट होती है जो लाइव चैट सेक्शन में दिख रही होती है। तो इतना तो यार फर्जीवाड़ा दुनिया में कोई भी पकड़ सकता है। एक कॉमन सेंस का आदमी जिसका आईक्यू जरा सा भी हो वो देख सकता है कि यार 2000 लोग लाइव देख रहे हैं और 5 लोग चैट कर रहे हैं और 300 लाइक्स हैं, इसका मतलब है यार ये तो पूरा फर्जी है। अब मैं इस, इस पूरे स्कैम का भंडाफोड़ करता हूं। एक्चुअली अभी आजकल स्कीम चल रहा है, एक स्कैम चल रहा है पूरी इंडस्ट्री के अंदर और खास करके ca इंडस्ट्री के अंदर। और इसको इंट्रोड्यूस फर्स्ट टाइम कब किया, because मैं ऐसे ऑर्गेनाइजेशन में काम कर चुका हूं। ये जितने ऑनलाइन education प्लेटफॉर्म आए ना, नाम नहीं लूंगा नहीं तो वो लोग पिल पड़ेंगे मेरे ऊपर, उन्होंने खुद उनकी कंपनियों ने जांच किया, ये जितने आजकल यूनिकॉर्न कंपनियां आई और इन सब ने education सेक्टर में जो एंट्री करी इन कंपनीज ने, तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने खुद अपने फैकल्टीज को पकड़ा। ये अपनी फैकल्टीज को व्यूज पे, एक्स्ट्रा आवर्स देने पे, इतने लाइव व्यूज पंद्रह मिनट से ज्यादा कितने व्यूअर्स ने देखा, उस पे ना ये बोनस पे करते थे टीचर्स को। तो वहां से एक सिस्टम डेवलप हुआ इंडस्ट्री के अंदर, जहां बहुत सारी एजेंसियां टीचर्स को कांटेक्ट करने लगी कि सर ऐसा है कि हम आपको लाइव व्यूज दे सकते हैं, आपको लाइक they सकते हैं, आपको कमेंट दे सकते हैं, लाइव बच्चे बिठा सकते हैं आपकी क्लास में। बच्चे ओरिजिनली चाहे पांच देख रहे हो आपको जो कमेंट भी कर रहे हैं, लेकिन आपके चैनल पे दो हजार दिखा सकते हैं, ठीक है, ध्यान से देखिएगा सर। और ये फर्जीवाड़ा इस हद तक आ गया कि जिस बंदे के वीडियो पे कोई पचास, सौ, दो सौ, दो हजार, तीन हजार व्यूज नहीं आते, वो लोग पैसे की पावर को यूज करके हजारों लाखों रुपए यूज करके ऐसे व्यूज लेने लगे और बच्चों को मिसलीड मिसगाइड करने लगे। अब समय आ गया है बच्चों को इस बात की अवेयरनेस फैलाने के लिए। जैसे देखो मेरे पास कॉल्स आए, ऐसी कंपनियां हमें भी कांटेक्ट करती है, मैं बता ही देता हूं। एक कंपनी थी, उसका नाम ही था लो, एल ओ लो। मैंने कहा ये स्पैम होगा, नहीं उठाया। दूसरी बार आया, नहीं उठाया। तीसरी बार आया, नहीं उठाया। फिर मैंने अपनी टीम को दे दिया, मैंने कहा यार एक स्पैम है, या तो इसको ब्लॉक करो या चेक करो यार क्या है, कोई कंपनी प्रचार होगा। तो पता चला वो एल ओ लो, मतलब पता नहीं क्या लो, वो वैसी ही कंपनी निकली। ये आज सुबह की घटना है। दूसरी एक कंपनी हमारे पास आई जिसने हमें कॉल किया, एक मिनट मैं उसका नाम आपको बताता हूं। इसका नाम जो हमारे स्क्रीन पे आता है ऑनलाइन स्कैम, इसका तो नाम ही है फ्रॉड ऑनलाइन स्कैम। और इस कंपनी के जब हमने इसका फोन उठाया और हमने इससे बात करी तो इसने क्या बोला, नंबर भी दे सकता हूं अगर किसी को चाहिए तो, ठीक है। तो उसने हमें क्या बोला कि सर हम व्यूज मैनेज करते हैं, ऑडियंस मैनेज करते हैं, आपकी लाइव क्लास होगी तो लाइव क्लास आप डेमोज लेक्चर्स जब डालते हो हम आपको दो हजार, ढाई हजार, तीन हजार, हमारा ये प्लान है वो प्लान है, पूरा भाई प्लान पकड़ा दिया उसने हमें। हमने मैसेज का प्लान देखा था, हमने व्हाट्सएप का प्लान देखा था, कंपनियां हमें ऑफर करती हैं और नो डाउट हम बच्चों तक इंफॉर्मेशन पहुंचाने के लिए यूज भी करते थे अगर हमारे पास डेटा हो, जो कि डेटा भी फर्जी तरीके से आता है icai का, चोरी करके आता है, फ्रॉड करके आता है, पैसे दे के आता है, करप्शन से आता है, सारे टीचर्स के पास आता है। बट ये तो कमाल ही हो गया। और आज मैंने कम से कम दो तीन चैनल पे देखा, लोग एकदम दबा दब दबा दब दबा दब किए जा रहे हैं। फिर हमें उत्सुकता हुई, हमने बोला भाई देखो जरा यार इतने बच्चे लाइव हैं तो इसका मतलब यार जरूर कोई बात होगी, क्योंकि पहले तो प्राइमा फेसी एवरीबॉडी फील्स कि भाई कुछ तो खास बात होगी। लेकिन सर वही इंडस्ट्री वाला दिमाग और खतरनाक सा वो इन्वेस्टिगेटिव दिमाग, जब देखा चैट तो सिर्फ पांच बच्चे चैट कर रहे हैं नाम से।
लाइक्स तो 300 लाइक्स, व्यूअर 2000, चल क्या रहा है भाई? इतनी देर अगर 3 घंटे 2000 व्यूअर्स के साथ हम खड़े हो जाएं तो 8-9 हजार तो लाइक्स आ जाए यार, तो कमाल हो गया ना। तो ऐसी इंडस्ट्री के ऐसे दौर से हम गुजर रहे हैं। आप सब बच्चों से मेरी गुजारिश होगी ऐसे फ्रॉड ऑनलाइन व्यूज को देख करके ओपिनियन ना बनाएं। Choose your faculties very diligently. आप उनके लेक्चर देखिए, 20-25 घंटे किसी भी सब्जेक्ट का डेमो देखिए, मैराथन देखिए, उनका ट्रैक रिकॉर्ड देखिए, उनकी वो हिस्ट्री देखिए कि क्या वो बच्चों को रिवीजन कराते हैं, क्या बच्चों को वो ठीक से रेगुलर क्लास कंप्लीट कराते हैं, क्या वो रियली उस सब्जेक्ट को पढ़ाना जानते हैं, और जानते हैं तो क्या वो डिसिप्लिन्ड हैं, गोलीबाजी तो नहीं करते, क्या उनके व्यूज ओरिजिनल हैं। ऐसा तो नहीं कि इंडस्ट्री में 1 लाख ca के इंटर के बच्चे हैं और व्यूज 8 लाख दिखाई दे रहे हैं, देन देयर इज फर्जीवाड़ा, राइट। पैसा देके सब कुछ होता है, व्यूज बढ़ाए घटाए जाते हैं। आप सबसे रिक्वेस्ट रहेगी ऐसी सारी चीजों पे, और ये अवेयरनेस कैंपेन हम इंडस्ट्री के कई टीचर्स ने ऐसा सोचा है कि हम ये कैंपेन करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि हम चाहते हैं बच्चे अवेयर रहे, क्योंकि एक बार आपके पैसे फंस गए गलत हाथों में, फिर आपका रोना गाना किसी काम का नहीं होगा, फिर आपके आगे वाले फंसेंगे, फिर आगे वाले फंसेंगे, फंसते चले जाएंगे। ये फंसने की प्रक्रिया कभी खत्म नहीं होती। फेक मार्केटिंग और फेक ऑनलाइन व्यूज, वीडियोस के व्यूज और फेक स्कैमेस्टर से बचे, राइट। क्योंकि जो ओरिजिनल होता है एवरेज होता है। अगर किसी एड के अंदर, एडवर्टीजमेंट के अंदर अगर सारे कमेंट आपको पॉजिटिव निकल आ रहे हो, मतलब रेटिंग 5 पे 5 हो, तो उस प्रोडक्ट पे तो आप गलती से भी हाथ नहीं रखते कि भाई कोई तो डिससेटिस्फाइड होगा, कोई तो एवरेज रेटिंग देगा, कोई तो गुड देगा, या सारे एक्सेलेंट ही देंगे। एम आई राइट? सो बस यही अवेयरनेस के लिए आपके सामने आया था। आई थॉट क्लास के बाद मैंने सोचा कि चलो अभी, अ, ये जानकारी आपके साथ शेयर की जाए। There is no wrong it in it and it's for good reasons. I wish you all the best. Stay tuned, stay aware, stay a knowledgeable person. All the best. Bye bye.